छोटा राजन, जुर्म की दुनिया का वो नाम जिससे पूरा अंडरवर्ल्ड थर थर कांपता है, जो मुंबई में दहशत का दूसरा चेहरा बताया जाता है। और अगर अंडरवर्ल्ड की दुनिया में दाऊद इब्राहिम के बाद किसी डॉन का नाम लिया जाता है तो वो है छोटा राजन। तो ऐसा क्या हुआ कि एक टिकट ब्लैक मार्केटिंग करने वाला बच्चा अंडरवर्ल्ड का छोटा डॉन बन गया? आखिर एक मिडिल क्लास फैमिली का बच्चा जुर्म का बादशाह कैसे बना? क्यों अंडरवर्ल्ड के सबसे बड़े डॉन और छोटे राजन की दुश्मनी पनपी? और कैसे ये छोटा राजन आगे चलकर भारत की खुफिया एजेंसी के साथ मिलकर काम करने लगा? और क्यों छोटा राजन आज the don who survived deadliest underworld कहा जाता है? छोटा राजन से जुड़ी हर एक छोटी से बड़ी बात पता चलेगी आपको आज की वीडियो में। वीडियो को आखिर तक देखना मत भूलिए। तेरह जनवरी साल 1960 मुंबई के चेंबूर में तिलक नगर की एक लोअर मिडिल क्लास फैमिली में एक बच्चे का जन्म होता है जिसका नाम रखा जाता है राजेंद्र सदाशिव निकालजे। पिता सदाशिव निखलजे दवाइयों की फैक्ट्री में एक मामूली वर्कर थे। फैमिली में माँ बाप के अलावा तीन भाई, दो बहनें रहती थी। फैमिली की कंडीशन बेहद खस्ता थी। ऐसे में राजेंद्र उर्फ़ छोटा राजन जैसे जैसे बड़ा हुआ, पढ़ने लिखने से जी चुराने लगा और पांचवी में ही स्कूल छोड़कर उसने एक लोकल गैंग ज्वाइन कर ली। वर्ष 1960 से लेकर 70 तक का दशक मुंबई अंडरवर्ल्ड के लिए बेहद खौफनाक रहा। इसी दशक में दाऊद इब्राहिम जैसे अंडरवर्ल्ड माफिया किंग सहित कई और छुटपुट गैंग मुंबई में अपनी दहशत फैलाने में लगी हुई थी और इन लोकल गैंग को ज्वाइन करने के साथ छोटा राजन जुर्म की दुनिया में कदम रख चुका था और जगदीश शर्मा के गूँगा गैंग का मेंबर बन गया। अपने इस गैंग के साथ मिलकर छोटा राजन उस समय चेंबूर के सहकार सिनेमा के बाहर टिकट ब्लैक करता था। अब यह समय था इमरजेंसी के खत्म होने के तुरंत बाद का, उन्नीस का, जब मुंबई पुलिस मुंबई के अलग अलग सिनेमा के बाहर टिकट की ब्लैक मार्केटिंग करने वालों को पकड़ने के लिए कई तरह के ऑपरेशन करने में लगी हुई थी और इन्हीं ऑपरेशन के तहत पुलिस ने चेंबूर के सहकार सिनेमा के बाहर टिकट ब्लैक करने वालों पर लाठी चार्ज किया। इस समय छोटा राजन भी वहाँ पर था, लेकिन पुलिस के लाठी चार्ज से डरकर भागने के बजाय छोटा राजन ने एक पुलिस वाले की लाठी ही छीन ली और वहीं पर पुलिस वालों को पीटना शुरू कर दिया। इस लाठी से अकेले ही छोटा राजन ने कई पुलिस वालों को छठी का दूध याद दिला दिया। इस वाकया के बाद भले ही पुलिस वालों ने छोटा राजन को गिरफ़्तार कर लिया, लेकिन पांच फुट तीन इंच के उन्नीस साल के लड़के का जोश देखकर मुंबई के लोकल पब्लिक और क्रिमिनल गैंग्स में उसका खौफ जन्म लेने लगा। कुछ वक्त के बाद ही छोटा राजन जेल से छूटा और ये दौर था 1980 का, जब मुंबई के नॉर्थ ईस्ट में कई क्रिमिनल्स गैंग्स और उनकी दहशत बढ़ती जा रही थी और ये सभी गैंग्स छोटा राजन को अपनी गैंग में शामिल करना चाहते थे। लगभग तीन साल तक छोटे छोटे गैंग्स के साथ काम करने के बाद 1982 में वो बड़े राजन की गैंग में शामिल हुआ। बड़ा राजन साउथ से आया हुआ एक बड़ा गैंगबाज था, जिसका असली नाम राजन नायक था, जिसने डॉन बनने की ट्रेनिंग अंडरवर्ल्ड की नींव रखने वाले वरदा राजन मुदलियार से ली। बड़े राजन ने राजेंद्र निखलजे को अपने गैंग में शामिल किया और बड़ा राजन के साथ मिलकर वे चेंबूर से घाटकोपर और तिलक नगर तक का इलाका संभालते थे। उसी दौर में घाटकोपर वेस्ट में यशवंत जाधव सट्टे और जुए का कारोबार चलाता था। बड़ा राजन गैंग का ओहदा बढ़ा तो दोनों के बीच तनातनी होने लगी। आधी रात को होने वाली सोडा वाटर बोतल और ट्यूबलाइट की लड़ाइयों ने जल्द ही दुश्मनी का रूप ले लिया। राजन गैंग छोटा था, इसीलिए उन्होंने वरद राजन मुदलियार उर्फ़ वर्धा भाई से मदद मांगी। वर्धा भाई की दखल के चलते यशवंत जाधव चुप बैठ गया, लेकिन बदले की आग उसके अंदर ही अंदर सुलगती रही। उसने मलयाली डॉन अब्दुल कुंजू से हाथ मिलाया। लेकिन यहाँ एक और बात गौर करने वाली थी कि अब्दुल कुंजू और बड़ा राजन की दुश्मनी पुरानी थी। दरअसल अब्दुल कुंजू ने बड़ा राजन की गर्लफ्रेंड को छीनकर उससे शादी कर ली थी, इसीलिए दोनों एक दूसरे के जानी दुश्मन हो गए थे। बड़ा राजन लंबे समय से अब्दुल कुंजू को मारने की फिराक में था। अब दौर आया साल उन्नीस का, जब एक क्राइम के सिलसिले में बड़े राजन को पुलिस ने पकड़ा और जब उसे अदालत में ले जाया जा रहा था तो अब्दुल कुंजू ने बड़ा राजन की हत्या कर दी। बड़े राजन की हत्या के बाद छोटा राजन पूरे तरीके से बौखला गया और गैंग की कमान संभालने के बाद बड़े राजन की हत्या से झल्लाया छोटा राजन अब्दुल कुंजू से बदला लेने की फिराक में था। यही वक्त था जब राजेंद्र निखलेज को नया नाम मिला, छोटा राजन। अब छोटा राजन ने कुंजू से बदला लेने के लिए घाटकोपर से शहरबंदी करवाई। छोटा राजन के खौफ के चलते अब्दुल कुंजू कई माफिया और गैंग के पास अपनी जान बचाने के लिए गया, लेकिन जब सभी ने हाथ खड़े कर दिए तो 9 अक्टूबर उन्नीस के दिन छोटा राजन से बचने के लिए अब्दुल कुंजू ने मुंबई क्राइम ब्रांच में जाकर खुद को सरेंडर कर दिया। लेकिन यहाँ भी छोटा राजन ने उसका पीछा नहीं छोड़ा और उस पर हमला किया, जिसमें उसके कंधे पर गोली लगी, लेकिन वो बच गया। इस इंसिडेंट के तीन महीने बाद जब पुलिस ने कुंजू के कंधे के इलाज के लिए उसे जेजे हॉस्पिटल में एडमिट कराया तो छोटो राजन ने भेष बदलकर हॉस्पिटल में कुंजू पर हमला कराया, लेकिन कुंजू एक बार फिर बच गया। इन सब के बीच भले ही छोटा राजन अब्दुल कुंजू को मारने में नाकामयाब रहा, लेकिन इसकी प्लानिंग, स्ट्रेटेजी और चालाकी की चर्चा पूरे अंडरवर्ल्ड में जोरों शोरों से फैल चुकी थी, जिसे सुनकर उस समय अंडरवर्ल्ड के डॉन दाऊद इब्राहिम और अरुण गवली ने छोटा राजन को अपने मुसाफिर खाना में बुलाया और उसे अपनी गैंग में शामिल होने को कहा। दाऊद इब्राहिम के छोटा राजन से पुराने रिश्ते थे तो अपने गुरु के नक्शे कदम पर चलते हुए वो दाऊद के लिए काम करने लगा और गैंग में आते ही उसने दाऊद के दुश्मन करीम लाला की भांजे सम्मत खान की फिल्मी स्टाइल में 19 गोलियाँ दाग कर हत्या कर दी और दाऊद का करीबी हो गया। ये दौर था 1986 का, जब मुंबई पुलिस शिकारी कुत्तों की तरह दाऊद के पीछे पड़ गई और दाऊद इब्राहिम फरार होकर दुबई भाग गया और मुंबई में अपने माफिया की कमान छोटा राजन के हाथों सौंप दी। धीरे धीरे साल उन्नीस का समय आया जब छोटा राजन को खबर मिली कि अब्दुल कुंजू मुंबई में लोकल मुकाबलों में अक्सर मैदान पर क्रिकेट खेलने जाता है। तभी मौके का फ़ायदा उठाते हुए छोटा राजन के लोगों ने मैदान में अपने हथियारों से अब्दुल कुंजू को वहीं ढेर कर दिया और अपना बदला पूरा ले लिया। अब तक छोटा राजन ने दाऊद के स्मगलिंग बिज़नेस को मुंबई से नेपाल और श्रीलंका तक फैलाया। मुंबई में दाऊद के नाम पर चलने वाली डी कंपनी की कमान भी अब छोटा राजन के हाथ में थी और अब तक दाऊद ने भी दुबई में अच्छी खासी पकड़ बना ली और अब वो दुबई में अपने दोनों खास आदमी छोटा राजन और छोटा शकील को बुलाना चाहता था। उन्नीस के आखिरी महीनों में दाऊद ने छोटा राजन को दुबई में अपने पास बुला लिया और उन्नीस सौ अट्ठासी में छोटा शकील को दुबई बुलाया गया। दुबई में बैठकर भी छोटा राजन ने मुंबई में दाऊद की दहशत को कम नहीं होने दिया। उसने दुबई में बैठे बैठे ही दाऊद इब्राहिम की विरोधी अशोक जोशी गैंग को मुंबई के पनवेल रोड पर मौत के घाट उतरवा दिया। वहीं दूसरी तरफ़ नब्बे के दशक में डी कंपनी में भी छोटा राजन ने अपनी पूरी पकड़ बनाई और अब ये न केवल दाऊद इब्राहिम का बायां हाथ था, बल्कि उसका खौफ भी बन चुका था। डी कंपनी दिनों दिन तरक्की के आसमान छू रही थी और नेशनल और इंटरनेशनल मार्केट में अपना दबदबा बना चुकी थी। हर महीने करीब 80 लाख से एक करोड़ की कमाई हो रही थी। लेकिन ये बात गैंग के दूसरे मेंबर छोटा शकील, शरद शेट्टी और सुनील रावत को कतई रास नहीं आई, क्योंकि उन्हें हर काम के लिए छोटा राजन से परमिशन लेनी पड़ती थी। तो उन्होंने छोटा राजन के खिलाफ दाऊद के कान भरने शुरू किए, लेकिन दाऊद फिर भी छोटा राजन पर भरोसा जताता रहा। साल उन्नीस सौ बानवे में दाऊद इब्राहिम की बहन हसीना पारकर के पति इब्राहिम पारकर को अरुण गवली के लड़कों ने जान से मार दिया और अब दाऊद इब्राहिम पारकर की हत्या का बदला लेना चाहता था। इसकी ज़िम्मेदारी उसने छोटा राजन को दी। लेकिन एक रात गैंग के बाकी मेंबर्स के भड़काने पर दाऊद ने छोटा राजन को कॉल करके पूछा कि वो इब्राहिम की मौत का बदला कब लेगा। इस पर छोटा राजन ने नशे में कुछ उखड़ा हुआ सा जवाब दिया। यहाँ मौके का फ़ायदा उठाकर छोटा शकील और सौत्या आगे आए और इब्राहिम की मौत का बदला लेने का वादा दाऊद को दिया और दाऊद ने उन्हें परमिशन दे दी। नवंबर उन्नीस सौ बानवे, जेजे हॉस्पिटल में गोलीबारी होती है, जिसमें अरुण गवली के एक बेटे सहित हॉस्पिटल के कई पेशेंट, बच्चों और पुलिस कांस्टेबल्स की जान चली जाती है। लेकिन छोटा शकील ने दाऊद की जीजा की मौत का बदला ले लिया। तो इससे छोटा शकील अब दाऊद की नज़रों में उठ चुका था और उसने छोटा राजन की जगह लेनी शुरू कर दी। लेकिन ये जीत छोटा राजन को समझ में नहीं आ रही थी, क्योंकि इस हॉस्पिटल शूटआउट में करीब 500 गोलियों की फायरिंग हुई और ए के फोर्टी सेवन का भी इस्तेमाल करना पड़ा। और छोटा राजन के हिसाब से केवल एक इंसान को मारने के लिए इतना सारा खून खराबा करना कोई समझदारी वाली बात नहीं थी, जिसके बाद छोटा राजन और दाऊद के बीच दूरियाँ आने लगी। 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे, ये वो दिन था जब अयोध्या में राम जन्म स्थल पर बनी बाबरी मस्जिद को गिराया गया, जिसके बाद साल उन्नीस सौ तिरानवे के मार्च महीने में दाऊद इब्राहिम ने मुंबई में बम धमाके कराए, जो कि बाबरी मस्जिद के बम धमाकों का बदला था। लेकिन अब डी कंपनी में मसला धर्म का हो चुका था और जो छोटा राजन कभी दाऊद का लेफ्टिनेंट हुआ करता था, उसे मुंबई बम धमाकों की प्लानिंग से दूर रखा गया, क्योंकि वो एक हिंदू था। और छोटा शकील अब दाऊद का सबसे भरोसेमंद बन गया, क्योंकि वो एक मुसलमान था। बहरहाल उन्नीस में मुंबई में बम धमाके हुए, लेकिन फिर भी छोटा राजन दाऊद का बचाव करता रहा। छोटा राजन मुंबई बम धमाकों से नाराज़ था, लेकिन अभी भी उसका डी कंपनी से रिश्ता खत्म नहीं हुआ था। बम धमाकों के नौ महीनों बाद उसने दुबई में दाऊद की बर्थडे पार्टी में शिरकत भी की और वहाँ खूब नाचा भी। लेकिन अब छोटा राजन समझ चुका था कि डी कंपनी अब धर्म के भेदभाव का अड्डा बन चुकी है और डी कंपनी की मीटिंग्स में भी छोटा राजन को अब काफिर कहकर बुलाया जाने लगा। साल उन्नीस सौ चौरानवे की शुरुआत से ही छोटा राजन और डी कंपनी के रिश्ते पूरी तरह खत्म हो गए। छोटा राजन ने अब अपना नया गैंग बनाया और अपने विश्वास पात्र लोगों को गैंग में भर्ती करते हुए उन्हें देशभक्ति की शपथ दिलाई। हालाँकि अभी भी वो दुबई में था, लेकिन एक फ़ोन कॉल पर उसे पता चला कि छोटा शकील उसे मारने की फिराक में है। अब उसके पास भागने के अलावा कोई रास्ता नहीं था। भारत में वो वांटेड लिस्ट में था और विदेश जा नहीं सकता था क्योंकि उसका पासपोर्ट उसके पास नहीं था। इसीलिए वो अबू धाबी की इंडियन एम्बेसी में पहुँचा और वहाँ के चीफ ऑफिसर को अपने बारे में बताया और कहा कि वो यहाँ से बाहर निकलना चाहता है। ये भारत के लिए एक बड़ा मौका था जब भारत के हाथ दाऊद से जुड़ा कोई शख्स मिला। तो भारत सरकार ने इसकी सेफ्टी की ज़िम्मेदारी लेते हुए इसे नेपाल के काठमांडू में भेज दिया। फिर पूछताछ के बाद उसे मलेशिया भेजा। उसी दौर में आईएसआई ने दाऊद को दुबई छोड़ने का दबाव बनाना शुरू किया और आईएसआई को डर था कि छोटा राजन कहीं आईएसआई की इंफॉर्मेशन क्राइम ब्रांच के साथ शेयर न कर दे। इसी के चलते उसे वहाँ से पाकिस्तान के कराची शहर भेजा गया। लेकिन अब भी छोटा शकील छोटा राजन की जान के पीछे हाथ धोकर पड़ा था। अब तक छोटा राजन बैंकॉक भाग चुका था और उसने बैंकॉक को अपने ऑपरेशन का बेस बनाया। यहीं से अपना धंधा चलाता रहा। अगले डेढ़ दशक तक उसके और डी कंपनी के बीच लुका छिपी का खेल चलता रहा। सितंबर 2000 शकील ने छोटा राजन पर उसके घर में हमला करवाया। इस हमले में छोटा राजन को गोली लगी, लेकिन वो बच गया। उसे अस्पताल में भर्ती करवाया गया। हालाँकि यहाँ वो पुलिस कस्टडी में था, लेकिन संतोष शेट्टी ने उसे अस्पताल से भगा दिया। इसके बाद Chota Rajan Indian crime branch का मुखबिर बन गया और दाऊद के सीक्रेट्स क्राइम ब्रांच को बताने लगा। उसने दाऊद को मारने के लिए अपने शार्प शूटर्स भी आईबी को दिए, लेकिन दाऊद बच गया। साल 2002 साल 2002 में राजन ने दाऊद का फाइनेंस देखने वाले शरद शेट्टी को दुबई में खुलेआम मरवा डाला और वहाँ से भाग निकला और अब ये खुद को देशभक्त डॉन कहकर बुलाने लगा। इस घटना के बाद छोटा राजन अलग अलग देशों में भागता रहा, क्योंकि छोटा शकील उसे लगातार मारने की फिराक में था। साल 2015 में जब छोटा राजन ऑस्ट्रेलिया से इंडोनेशिया भाग रहा था तो इंडोनेशिया के एयरपोर्ट पर इंडियन सीबीआई टीम ने छोटा राजन को धर दबोचा। तब वो मोहन कुमार नाम के पासपोर्ट से ट्रैवल कर रहा था। 6 नवंबर 2016 पूछताछ के बाद उसे भारत लाया गया और उसकी इन्वेस्टिगेशन के दौरान उस पर 70 मुकदमे हुए, लेकिन उसे सजा 2011 के एक क्राइम मर्डर के बेस पर हुई। दरअसल 11 जून 2011 में छोटा राजन ने मुंबई के पवई में मिड डे न्यूज़पेपर में काम कर रहे senior crime reporter Jyotirmay Dey की हत्या करवाई और जब उसे 2015 में बाली से गिरफ़्तार किया गया तो रिपोर्टर ज्योतिर्मय डे की हत्या के केस में उसे उम्र कैद की सजा सुनाई गई। दिल्ली के तिहाड़ जेल के खुफिया सेल में अब भी वो अपनी सजा काट रहा है। तो दोस्तों, ये थी छोटा राजन की कहानी जो भले ही मुंबई का डॉन रहा हो, लेकिन उसने बेगुनाहों को मारने की कोशिश कभी नहीं की और आज पुलिस खुद इसकी सेफ्टी में लगी है। तो उम्मीद है आज की वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।